Hello everyone, welcome back to my channel. The Rime of the Ancient Mariner के फिफ्थ पार्ट में हमने ये पढ़ा था कि एंशिएंट मैरिनर को दो आवाज़ें सुनाई देती हैं। ये दो स्पिरिट्स की आवाज़ें होती हैं जो कि आपस में बात कर रही होती हैं और इसके सिक्स्थ पार्ट में ये दोनों अपनी कॉन्वर्जेशन कंटिन्यू करती हैं। तो फर्स्ट वॉइस सेकंड से कहती है कि तुम अपनी सॉफ्ट वॉइस में मुझे बताओ ना कि ये शिप इतनी जल्दी आगे कैसे बढ़ रही है एंड ओशन यहाँ पे क्या कर रहा है। तो सेकंड वॉइस रिप्लाई करते हुए कहती है कि ओशन तो यहाँ पे एक स्लेव की तरह है जिसकी अपनी कोई चॉइस नहीं है, मून इसका मालिक है एंड ये अपने मालिक की तरफ देखता रहता है और जैसे वो इसे इंस्ट्रक्शंस देता है ये वैसे ही करता है और मून ही इसे गाइड करता है कि इसे स्मूथली चलना है या फिर स्ट्रॉमी वे में चलना है। फिर सेकंड वॉइस फर्स्ट से कहती है कि देखो ना कितने ग्रेशियसली मून ओशन की तरफ देख रहा है एंड she यहाँ पे मूनलाइट के लिए यूज़ किया गया है। तो अब फर्स्ट वॉइस सेकंड से फिर से पूछती है कि बिना किसी हवा या फिर वेव के ये शिप इतनी तेज़ी से आगे कैसे जा रही है। तो सेकंड वॉइस रिप्लाई करते हुए कहती है कि शिप के आगे जो हवा है उसे काट दिया गया है एंड ये हवा शिप को पीछे की तरफ से पुश कर रही है और ऐसे शिप आगे बढ़ रही है। आगे वो वॉइस कहती है कि चलो अभी तो हमें और ऊपर जाना है, अदरवाइज़ हम लेट हो जाएंगे। और जब वो स्पिरिट्स चली जाएंगी एंड एंशिएंट मैरिनर होश में आ जाएगा तो ये शिप फिर से स्लो हो जाएगी। नेक्स्ट एंशिएंट मैरिनर बताता है कि जब उसे होश आया तो वो देखता है कि उसकी शिप स्मूथली आगे बढ़ रही थी। मौसम बहुत अच्छा था एंड शांत सी रात थी, चांद भी पूरा चमक रहा था एंड जो डेड सेलर्स थे वो साथ में इकट्ठे खड़े हुए थे। वो सब बहुत हॉरिबल लग रहे थे एंड ऐसा लग रहा था कि इन्हें उठाकर चार्नल डंजन में फेंक दिया जाए। चार्नल उसे बोलते हैं जहाँ पे डेड बॉडीज़ रखी जाती हैं एंड डंजन एक अंडरग्राउंड जेल होती है। उन सभी ने अपनी आंखें एंशिएंट मैरिनर की तरफ फिक्स कर रखी थीं, वो बिल्कुल भी मूव नहीं कर रही थीं एंड वो मूनलाइट में चमक रही थीं। उनकी आइज़ में वो पेन, वो कर्स अभी भी था, वो ख़त्म नहीं हुआ था एंड एंशिएंट मैरिनर भी अपनी आइज़ उनसे मूव नहीं कर पा रहा था, वो इतना हेल्पलेस हो गया था। वो प्रे करने के लिए भी अपनी नज़रें नहीं उठा पा रहा था। तो अब फाइनली उन डेड मैरिनर्स का मैजिकल इन्फ्लुएंस उस पर ख़त्म होता है एंड वो फिर से ग्रीन ओशन को देख पाता है, मतलब नेचर को एंजॉय कर पाता है। वो दूर दूर तक देखता है, लेकिन जो पहले उसने देखा था slimy surface and creepy crawly creatures, वो उसे अब नहीं दिखते। अब वो सोचता है कि वो एक लोनली ट्रैवलर के जैसे है जो कि एक खाली सड़क पे अकेले ही चलता जा रहा है। उसे बस चलते जाना है, बिल्कुल भी टर्न नहीं करना है, जैसे उसका पीछा कोई फ्राइटफुल फींड कर रहा है। फींड मतलब एनिमी या फिर कोई डेविल। आगे वो एक स्ट्रेंज ब्रीज एक्सपीरियंस करता है जिसने उसे हिट तो किया, लेकिन इसने ना कोई आवाज़ क्रिएट की और ना ही कुछ मूव किया। मतलब ना तो इससे पानी में कोई डिस्टर्बेंस हुई और ना ही इसके कलर में कोई चेंज आया।
आगे वो कहता है कि ये हवा मेडो गेल जैसी थी, जैसे खेत में कोई हवा का झोंका आता है, और इससे उसके बालों एंड गालों को भी हवा लगती है। पहले तो उसे इस हवा से डर लगता है, लेकिन बाद में वो इसे भी इंजॉय करता है। शिप तेज़ी से आगे बढ़ रही थी but in a smooth manner and pleasant हवा भी चल रही थी, जो कि सिर्फ वही एक्सपीरियंस कर रहा था। उसके शिप धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी, लेकिन अब जब वो चीज़ें देखता है, उसे देखकर वो बहुत खुश होता है। वो लाइट हाउस देखता है, हिल्स देखता है, चर्च देखता है। उसे यकीन नहीं होता कि ये उसकी कंट्री है, क्योंकि उसने ये चीज़ें बहुत टाइम बाद देखी हैं। अब वो पोर्ट के नज़दीक पहुंचने ही वाले होते हैं एंड खुशी के मारे वो रोने लग जाता है एंड गॉड से प्रे करता है कि या तो वो हमेशा ऐसे ही एक्टिव रहे, मतलब अपनी कॉन्शियस में रहे, या फिर उसे हमेशा के लिए सुला दिया जाए। अब जैसे जैसे उसका हार्बर उसके नज़दीक आ रहा है तो उसे पानी शीशे की तरह चमकता हुआ दिखाई देता है एंड जब मून लाइट इस पे पड़ती है तो वो भी रिफ्लेक्ट होती है। हिल्स चमक रहे हैं एंड उसके ऊपर जो चर्च है वो भी चमक रहा है। कर्क बोलते हैं चर्च को, क्योंकि मूनलाइट उन पे पड़ रही है एंड हर जगह शांति है। इवन वेदर कॉक भी स्टिल है, वो भी मूव नहीं कर रहा। आपने कुछ बिल्डिंग्स के ऊपर देखा होगा कि एक मैकेनिकल डिवाइस लगा होता है, उस पर कॉक बना होता है जो कि डायरेक्शंस बताता है, उसे बोलते हैं वेदर कॉक। तो ये कहना चाह रहे हैं कि वहाँ पे कोई भी हवा नहीं चल रही थी, इसलिए वेदर कॉक भी स्टिल था, मूव नहीं कर रहा था। आगे एंशिएंट मैरिनर कहता है कि उनका पोर्ट भी साइलेंट एंड ब्राइट था मूनलाइट में एंड फिर उसे डार्क रेड कलर की कुछ शेप्स बनती हुई दिखाई देती हैं उसके ऊपर। क्रिम्जन बोलते हैं डार्क रेड कलर को। अब वो देखता है कि ये क्रिम्जन शेडोज़ उसकी शिप से बस थोड़ी ही दूरी पे हैं। फिर वो जब नज़रें घुमा के देखता है तो वो हैरान रह जाता है कि पहले जो डेड सेलर्स एक साथ खड़े हुए थे अब वो सब नीचे गिरे पड़े हैं एंड हर एक डेड बॉडी के पास एक चमकता हुआ एंजल खड़ा था एंड उनके पास होली रूड था। रूड मीन्स क्रॉस। सेरफ बोलते हैं एंजल को एंड ये एंजल्स का एक बैंड था एंड हर एक एंजल एंशिएंट मैरिनर को बाय कर रहा था। ये एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था एंड वो एंजल्स ऐसे लग रहे थे जैसे किनारे पे खड़े हुए लोगों को वो सिग्नल दे रहे हो कि एंशिएंट मैरिनर आ रहा है। वहाँ पे इतने सारे सेरफ्स थे लेकिन उनमें से कोई भी कुछ नहीं बोल रहा था, लेकिन उनकी साइलेंस भी एंशिएंट मैरिनर को म्यूज़िक जैसे लग रही थी। अब उसे बोट ओर्स की एंड पायलट की आवाज़ें सुनाई देती हैं तो वो अपना ध्यान उधर करता है तो वो देखता है कि एक बोट सच में उसकी तरफ आ रही है। उन पायलट्स एंड बोट को अपनी तरफ आते देख वो बहुत खुश होता है एंड इसके लिए गॉड को thanks भी कहता है। वो इतना खुश होता है कि आसपास पड़ी डेड बॉडीज़ को देखकर भी उसकी खुशी कम नहीं होती। आगे वो देखता है कि उस बोट में एक थर्ड पर्सन भी है, वो उसकी भी आवाज़ सुनता है। वो एक हर्मिट है, हर्मिट बोलते हैं संन्यासी को। तो वो जंगल में रहता है एंड बहुत अच्छे हिम्स गाया करता है।
तो एंशिएंट मैरिनर सोचता है कि मैं उसे अपना कन्फेशन दूंगा, अपनी बात बताऊंगा, वो एक होली मैन है एंड वो उसे उसके पापों से मुक्त कर देगा। इनोसेंट अल्बाट्रॉस को मारने का जो पाप उसने किया है वो उसे उससे मुक्ति देगा। तो यहीं पे पार्ट 6 ख़त्म होता है। अब बचता है इसका सेवन्थ पार्ट, जिसको कि हम हमारे आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। Till then take care and see you in the next video.